नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे ऑफिशियल चैनल पाथफाइंडर पे। तो हिंदी और व्याकरण जो हम लोग यूपी ट्रिपल एस सी के लिए पढ़ रहे थे, तो उसमें चार वीडियोस मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। आज ये पांचवा पार्ट है। तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने उपसर्ग और प्रत्यय जो है पढ़ा था, जिससे क्वेश्चंस बहुत आते हैं। आज हम लोग काल पढ़ेंगे, वर्तनी अशुद्धि और वाक्य अशुद्धियाँ क्या होती हैं उनसे संबंधित जो है फैक्ट्स देखेंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो जो नए व्यूवर्स हैं चैनल पर, उनसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पुराने सारे वीडियो जो यूपी ट्रिपल एस सी नाम के फोल्डर में उपलब्ध हैं हिंदी के और उसके अलावा जीके के, वो ज़रूर देख डालिए, क्योंकि वीडियो और ग्राम पंचायत अधिकारी और जो नई पोस्टें आई हैं उनमें भी यही सब सिलेबस है, कोई विशेष अंतर नहीं है। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं काल की। तो क्रिया के जिस रूप से कार्य होने या करने का बोध के समय का बोध होता है उसे हम काल कहते हैं। जैसे कि बच्चे खेल रहे हैं, इसमें क्या है, क्रिया वर्तमान समय में ही हो रही है। बच्चे खेल रहे थे यानी क्रिया पहले ही समाप्त हो चुकी थी। बच्चे खेलेंगे, ये क्रिया यानी भविष्यकाल की हो गई। फिर इसी तरह से काल के भेद कितने होते हैं, कौन-कौन से काल, तो काल के मुख्यतः तीन भेद होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यकाल। ये तो सामान्य सी बात है, सभी को पता है। फिर वर्तमान काल के भेद हम देखते हैं तो पांच भेद होते हैं, जिसमें से सामान्य वर्तमान, तात्कालिक वर्तमान, पूर्ण वर्तमान, संदिग्ध वर्तमान और संभाव्य वर्तमान। थोड़ा सा ये अस्पष्ट है स्कैनिंग, तो इसको सुन लीजिए, अगर आप नोट करते हैं नोट कर लीजिए। तात्कालिक वर्तमान, पूर्ण वर्तमान, संदिग्ध वर्तमान और संभा-, संभाव्य वर्तमान। तो सबसे पहले हम सामान्य वर्तमान काल की बात करते हैं, जिसमें क्रिया का वर्तमान काल में होना पाया जाता है। जैसे मोहन पढ़ता है, तो ये सामान्य जो है वर्तमान की बात हो गई। तात्कालिक वर्तमान मतलब जिसमें क्रिया हो रही है, जैसे मोहन पढ़ रहा है, यहाँ पर क्या था, मोहन पढ़ता है, तो ये सामान्य वर्तमान। लेकिन क्रिया तुरंत हो रही है यानी मोहन पढ़ रहा है, ये तात्कालिक वर्तमान काल हो गया। पूर्ण वर्तमान जिसमें कार्य की पूर्ण सिद्धि का बोध हो, यानी कार्य वह आया है, तो है तो ये वर्तमान काल का, लेकिन वर्तमान काल का कार्य जो है पूर्ण हो चुका है। संदिग्ध वर्तमान जिसमें क्रिया के होने में संदेह प्रकट हो, जैसे कि मोहन पढ़ता होगा, यानी ये अनिश्चित है कि वो पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा है, तो ये संदिग्ध वर्तमान कहलाता है। फिर संभाव्य वर्तमान जिसमें काम पूरा होने की संभावना रहती है, जैसे मोहन आया हो, तो ये संभाव्य वर्तमान हो गया। अब बात करते हैं भूतकाल की, तो भूतकाल के छह भेद होते हैं, सामान्य भूतकाल, आसन्न भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूतकाल और हेतु हेतु मत भूतकाल। देखिए ये सब जितने भी काल वगैरह हैं, इनसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं, इनका जो है वाक्य दे दिया जाता है और इसमें बताना होता है आपको किस तरह का इसमें काल है। तो सामान्य भूतकाल जिसमें बीते काम के बीते समय में पूरा होने का बोध हो। जैसे सीता गई, तो इसमें जो काम हो चुका है उसका जो है उसी समय में बोध हो रहा है। आसन्न भूतकाल जिसमें क्रिया अभी कुछ समय पहले ही पूर्ण हुई हो, वो आसन्न भूतकाल कहलाता है। जैसे कि मैं अभी सोकर उठी हूं, तो ये क्या है, आसन्न भूतकाल का उदाहरण है, जो क्रिया अभी अभी पूर्ण हुई हो। पूर्ण भूतकाल जिसमें क्रिया के बहुत पहले ही पूर्ण हो जाने का बोध होता हो, जैसे भारत ने अंग्रेजों पर राज किया था, तो इसमें क्रिया जो है काफ़ी पहले ही पूरी हो चुकी है। अपूर्ण भूतकाल जिसमें क्रिया भूतकाल में हो रही हो पर समाप्ति का पता ना चले, जैसे राम गीत गा रहा था, तो अभी वो गा रहा है या नहीं गा रहा है, ये काम समाप्त हो गया है, ये इसका कोई इसमें स्पष्ट बोध नहीं हो रहा है, इसीलिए इसको अपूर्ण भूतकाल कहेंगे। संदिग्ध भूतकाल जिसमें क्रिया के भूतकाल में पूरा होने पर संदेह हो, जैसे कि बस छूट गई होगी, तो इसमें क्या है, ये संदिग्ध भूतकाल का उदाहरण है। हेतु हेतु मद भूतकाल जिसमें क्रिया के होने या ना होने पर दूसरी क्रिया का होना या ना होना निर्भर करता है, जैसे कि यदि वर्षा अच्छी होती तो फसल अच्छी होती, यानी इसमें एक क्रिया जो है दूसरी परिस्थिति पर निर्भर कर रही है, तो इसको हेतु हेतु मद भूतकाल के नाम से जानता जाता है। अब भविष्यत काल या भविष्य काल, इसके तीन भेद होते हैं, सामान्य भविष्य, संभाव्य भविष्य और हेतु हेतु मद भविष्य। तो सामान्य भविष्यकाल जिसमें क्रिया भविष्य में होने की सूचना दे रही हो, जैसे वह घर जाएगा, तो ये जो है सामान्य भविष्य हो गया। संभाव्य भविष्यकाल जिसमें क्रियाओं के भविष्य में होने की संभावना हो, शायद चोर पकड़ा जाए, तो इसमें केवल संभावना व्यक्त की जा रही कि ऐसा भविष्यकाल में होगा। फिर तीसरे तरह का हेतु हेतु मद भविष्य काल जिसमें एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया के होने पर निर्भर होता है, जैसे कि वह कमाए तो मैं खाऊं, तो इसमें क्या है, एक क्रिया है जो दूसरे क्रिया पर डिपेंड कर रही है, जब वो पूरा होगा तभी दूसरा पूरा होगा। अब हम देखते हैं वर्तनी संबंधी अशुद्धियां क्या होती हैं। तो लिखने की रीति को वर्तनी या अक्षरी कहते हैं, इसमें ही इसे हिज्जे भी कहा जाता है। अशुद्धियां प्रायः लोग जिन शब्दों के उच्चारण एवं वर्तनी में अशुद्धियां करते हैं उन शब्दों को अशुद्ध या शुद्ध रूप में कहा जाता है। तो कौन से शब्द अशुद्ध होते हैं, उसका शुद्ध रूप क्या होता है, ये हम देखते हैं। वैसे इस चैप्टर को मैं छः सात पार्ट में बहुत डिटेल में पढ़ा चुका हूँ पहले भी, जब आरओ का एग्ज़ाम था। तो जो लोग चैनल पे नए हैं, हिंदी व्याकरण वाली जो प्लेलिस्ट है चैनल पर, उसमें जाइए और उसमें वाक्य एवं वर्तनी अशुद्धि के लगभग 12 वीडियोज होंगे एक क्रम से, उसको देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें मैंने विभिन्न किताबों से और कई तरह से रेफरेंस लेके जो है कंप्लीट पढ़ाया है और उसमें ट्रिक्स भी बताई हैं कुछ कि किस तरह से अशुद्ध वाक्यों को पढ़ा समझा जाता है और कैसे सॉल्व किया जाता है। तो फिलहाल हम ये देखते हैं। तो अनधि अनाधिकार, यहाँ पर क्या है, इसका शुद्ध रूप होता है अनधिकार, ना पर जो आ की मात्रा है वो गलत लगी हुई है। अनुकूल, अनुकूल लिखा हुआ है यहाँ पर, जबकि का पर बड़ी मात्रा से अनुकूल होना चाहिए। इसी तरह से अनुसरण में सा गलत लिखा है, सा यहाँ पर सरल वाला सा होना चाहिए। अहिल्या जो है गलत शब्द है, इसकी जगह अहल्या होता है, यानी छोटी की मात्रा नहीं लगती है। अद्वितीय में जो है ता पर जो है बड़ी की मात्रा लगती है, अद्वितीय कहलाता है ये सही शब्द। अगला शब्द देखते हैं अमावस्या, तो इसमें देखिए सा जो है गलत लिखा हुआ है, इसमें जो है नॉर्मल सा जो है, जो सरल वाला सा होता है, सरोज वाला सा, वो प्रयोग होगा। आद, आर्द जो है नहीं होता, आद्री होता है, दा में नीचे भी रा की मात्रा लगती है। इसी तरह से आह्लाद को आह्लाद लिखते हैं, इकट्ठा को इकट्ठा, इसमें टा का प्रयोग होता है, आधा टा और पूरा ठा, तो इस पे ध्यान दीजिएगा। इसमें क्या है, यहाँ पर दोनों ठा लिखा हुआ है इसलिए अशुद्ध है। उपरोक्त जो शब्द जो है ये गलत होता है, इसकी जगह उपर्युक्त शब्द का प्रयोग किया जाना चाहिए। उत्पात में जो ता में हलंत लगाया है ये गलत है, उत्पात को में ता पूरा होता है। उज्ज्वल में जो है दो आधे जा का प्रयोग होता है। इसी प्रकार कलश की अगर बात करें तो इसमें सा जो है ससी वाला होता है। कैलाश में सा जो है सामान्य सा यानी जो है सरोज वाला सा होता है। कौतूहल, तो कौतूहल में बड़े ऊ की मात्रा ता में लगती है, या इसको कुतूहल भी कहते हैं। छत्र में जो है छा जो है इस तरह का बनता है, ना कि जो है छतरी वाला बनता है। फिर हम देखते हैं ग्रहीता, इसमें क्या है, इसमें जो गा के नीचे री लगाया वो गलत है, जबकि इसमें गा में रा जो है लगेगा, ग्रहीता हो जाएगा। चिन्ह में जो है हा जो है इस तरह से लिखा जाता है, ना पूरा लिखा जाता है, तो ये चिन्ह हो गया। ज्येष्ठ जो है गलत है, ये ज्येष्ठ होता है, इसमें या का प्रयोग होता है, आधा जा फिर या पर एक ही मात्रा ज्येष्ठ। तड़ित को तड़ित यानी ता इसमें आधा होता है, उसमें हलंत लगा देते हैं। दधीच में जो है धा पर बड़ी की मात्रा लगती है दधीची, और चा पर जो है छोटी की मात्रा लगती है, तो इस तरह से लिखा जाता है। द्वारिका जो है गलत होता है, द्वारका होता है, यानी रा पर छोटी की मात्रा नहीं लगनी चाहिए। निरीह में जो है रा में बड़ी की मात्रा लगता है, इसीलिए इसको निरीह पढ़ा जाता है। पत्नी जो है में छोटी की मात्रा नहीं लगती, पत्नी जो है बड़ी की मात्रा लगती है। अंताक्षरी जो गलत लिखा है, इसमें क्या है अंत्याक्षरी, आधा ना और आधा ता दोनों का प्रयोग होता है। अर्थात में जो है ता में हलंत लगने पर ये सही होता है। आवाहन जो है ये गलत है, आह्वान जो है ये ये सही है। आजीविका तो इसमें वा पर भी छोटी की मात्रा लगेगी, तब जो है आजीविका जो है सही लिखा जाएगा। ईर्ष्या जो है गलत लिखा है, इसमें जो है आधा शाह होता है, षटकोण वाला सा आधा होता है, और या पर जो है बड़ा या पर रा की मात्रा लगती है ऊपर। ऊंचाई गलत लिखा है, इसमें जो है चंद्र बिंदु का प्रयोग होता है, ऊंचाई। औद्योगिकरण, तो इसमें क्या होता है, उद्योगीकरण शब्द होता है, आ का प्रयोग नहीं होता, उद्योग से जो है ऊ का प्रयोग होता है। फिर कवयित्री में जो गलत लिखा है, यहाँ पर कव पर कोई मात्रा नहीं होती, मतलब जो वा पर छोटी मात्रा वो नहीं लगाते, कवयित्री। केंद्रीयकरण, तो इसको कैसे लिखते हैं, शुद्ध केंद्रीकरण होता है, या का प्रयोग इसमें नहीं होता है। और चरमोत्कर्ष में जो है चरमोत्कर्ष जो में रा ऊपर नहीं लगता है मार्ग पर, और ता आधा जो है इस तरह से लगता है। फिर जमाता, तो इसमें क्या होता है, जामाता, जा पर भी आ की मात्रा लगती है। ज्योत्सना में देखिए यहाँ पर गलती क्या है, इसमें ता पर ता पूरा लिखा हुआ जो गलत है। ज्योत्सना में ता और सा दोनों ही आधा प्रयोग होता है। त्याज कोई शब्द नहीं होता, त्याज्य होता है, आधा जा का प्रयोग होता है उसमें। फिर दीपिका, दीपिका ना होकर दीपिका होता है, दा पर बड़ी की मात्रा लगती है। निरपराधी शब्द गलत होता है, निरपराध शब्द होता है। द्वंद्व में जो है इस तरह से दोनों दा में नीचे धा के का प्रयोग होता है। नुपुर गलत लिखा है, नूपुर होता है, ना पर बड़े ऊ की मात्रा होती है। फिर प्रशंसा में जो है सा देखिए यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, तो प्रशंसा इस प्रकार सही होगा। पूज्य गलत लिखा हुआ है, इसको पूज्य, पा पर बड़ी ऊ की मात्रा। परीक्षण का परीक्षण होता है। फिर ब्रज को तो इसमें बा में नीचे रा लगता है। ब्रह्म का ब्रह्म इस तरह लिखा जाता है। भैया जो है आधा या लगा के भैया या पर पूरी मात्रा लगती है। महात्म, तो महात्म मा, माँ पर भी आ की मात्रा लगती है, हा पर भी, और आधा ता आधा माँ फिर या, तो इस तरह से महात्म्य हो जाता है। यथेष्ट को जो है यथेष्ट लिखते हैं, यहाँ पर ठा की जगह टा का प्रयोग जो होता है तो शुद्ध होता है। वांग, वांगमय की जगह जो है जो है इसमें अंगा का प्रयोग होता है, वांगमय, और उसमें हलन की मात्रा लगती है। प्रज्वलित में दो जा नहीं होते हैं, आधा जा और वलित, इस तरह से प्रज्वलित। फिर पृथक जो है में काम के नीचे हलंत लगाया जाता है। धैर्यता कोई शब्द नहीं होता, या तो धैर्य होता है या धीरता होता है। असहनीय का असह्य होता है शुद्ध शब्द जो है। अनुयायी में ई बड़ी की प्रयोग ना करके या पर बड़ी ई की मात्रा लगाई जाती है। अनुयायी तत्कालिक नहीं होता है, तात्कालिक होता है, यानी ता पर आ की मात्रा लगेगी। फिर द्विवार्षिक के स्थान पर द्वैवार्षिक, संन्यास में अंक की बिंदी लगती है, संन्यास। सौजन्यता को सौजन्य लिखते हैं। पूजनीय जो नहीं होता है पूजनीय होता है।
प्रमाणिक का प्रामाणिक, पौरुषत्व का पौरुष इसको लिखते हैं। बाहुल्यता, ये बाहुल्यता कोई शब्द नहीं होता, बाहुल्य होता है या बहुलता होता है। व्यवसायिक का व्यावसायिक होता है, यानी या पर आ की मात्रा इसमें लगाई जाती है। सौंदर्यता का जो है सौंदर्य होता है या तो सुंदरता होता है। साप्ताहिक का साप्ताहिक होता है, यानी सा पर भी बड़े की मात्रा लगती है। फिर इसी तरह से संसारिक में सांसारिक होता है। कोमलांगनी को कोमलांगी लिखते हैं। अत्योक्ति को अत्युक्ति, ये इसका शुद्ध है। अनाधिकारी का अनधिकारी होता है, मतलब ना पर जो है बड़े की मात्रा गलत लगी हुई है। आशीर्वाद बहुत बार पूछा जा चुका है, तो जो र-, आ, बड़ी ई की मात्रा लगती है और वा पर रा लगता है। किम वदंती तो किवदंती, इस तरह से लिखा जाता है। छत्र छाया का छत्र छाया, आधा चा का इसमें प्रयोग किया जाता है। वाल्मीकि नहीं होता है, वाल्मीकि होता है, माँ पर बड़ी की मात्रा, का पर छोटी की मात्रा। फिर कालिदास की बात करें तो कालिदास छोटी की मात्रा लगती है, बड़ी की मात्रा नहीं लगती है। पाणिनि में पाणिनि जो लिखा है गलत लिखा है, पाणिनि होता है, ना पर छोटी की मात्रा लगती है। लताएं में जो ये वाला या प्रयोग किया है, या की जगह ए का प्रयोग होता है। उषा में बड़ी ऊ ना लग के छोटी ऊ लगती उषा। आधीन का अधीन होता है। कुमुदनी का कुमुदिनी, दा पर छोटी की मात्रा भी लगती है। दुरावस्था का दुर्वस्था होता है, जो आ की मात्रा रा पर लगाई गई गलत है। और अंतरराष्ट्रीय को अंतर इस तरह से लिखते हैं, फिर राष्ट्रीय लिखते हैं, तो ये शुद्ध शब्द है। जो इसमें एक तरह से मिलाकर ऊपर रा की मात्रा लगा दी जाती है वो गलत है। फिर हम और शब्द देखते हैं, अत्याधिक, तो यहाँ पर क्या गलती, या पर आ की मात्रा जो गलत लगी है ये अत्यधिक होना चाहिए था। अंतर्ध्यान, तो अंतर्ध्यान ये इस तरह से लिखा जाएगा। आध्यात्म, तो इसमें आ पर बड़ी, ये बड़ा आना होके छोटा होगा, अध्यात्म इस तरह से लिखा जाएगा। अनुग्रहीत में अनुग्रहीत, गा में नीचे री, री की मात्रा लगेगी। आवाम तो अवाम होता है ये, और आहार का आहार होता है। आईना में बड़ी की मात्रा नहीं लगती है, केवल छोटी का प्रयोग होता है आईना। आगामी को आगामी लिखते हैं, यानी आ पर बड़ी की मात्रा लगती है, बड़ा आ की मात्रा लगती है, सॉरी। आवारा में आ जो है पर बड़ी मात्रा आवारा होता है। आवंटन नहीं होता, यहाँ बा जो लिखा वो गलत है, इसको वा लिखा जाता है, आवंटन। इसी प्रकार से इंकार, तो ई पे इंग की अंग की जो बिंदी है वो ना लिख के इनकार जो है इस तरह से पूरा लिखा जाता है। ईमानदारी में ई पर बड़ी की मात्रा लगती है, यानी ईमानदारी हो जाती है ये। अकेडमिक की जगह एकेडमिक या अकादमिक, ये इसका शुद्ध शब्द होता है। ऐतिहासिक में ए पर ऐ की मात्रा लगती है, यानी बड़ा ए ऐतिहासिक हो जाता है। फिर इसी तरह ऐच्छिक इस तरह से ना लिख के ऐच्छिक लिखा जाता है। ख्याल का ख्याल होता है। गीतांजलि में जो है छोटी ला पर छोटी की मात्रा लगती, गीतांजलि होता है ये। ग्रहणी इस प्रकार से शुद्ध लिखा जाता है, ग्रहिणी, हा पर छोटी की मात्रा लगाई जाती है। गंवाना में चंद बिंदु जो है वा पर नहीं, जबकि गा पे लगता है गंवाना। जवाब तो जवाब, यानी वा पहले आएगा, बा बाद में आएगा। इसमें क्या लिखा है, इसमें बा का पहले प्रयोग किया है जो गलत है। फिर टिप्पणी में जो है डा वाला का प्रयोग नहीं होता, अड़ा का प्रयोग होता है, टिप्पणी। ड्राइवर तो ड्राइवर इस तरह लिखा जाता है। फिर तिथि में बड़ी की मात्रा न लगा के छोटी की मात्रा लगती है, तिथि। त्योहार तो त्योहार में या पर औ की मात्रा मतलब डबल ओ नहीं लगेगा, ये त्यो त्योहार होता है। फिर तिलस्म को तिलिस्म लिखते हैं, यानी ला पे छोटी की मात्रा। तुष्टिकरण में टा पर बड़ी की मात्रा का प्रयोग होता है, तुष्टिकरण इसको बोलते हैं। दरियाई तो इसमें ई की मात्रा लगती है, बड़ी ई जो है इसमें प्रयोग होता है। दिवाली जो है, दीवाली जो है दा पर बड़ी की मात्रा लगती है। दृश्य में दृश्य सा जो है षटकोण वाला ना प्रयोग होके शशि वाला सा इसमें प्रयोग होता है। फिर दोपहिया की जगह दुपहिया शब्द शब्द होता है, धुरंधर की जगह धुरंधर सही शब्द होता है। और नर्क में का पर रा न लगते, नरक लिखा जाता है, सीधा सीधा ये शुद्ध होता है उसका। फिर बात करते हैं नकारा, तो नाकारा, यहाँ पर ना पर आ की मात्रा लगेगी। निरोग को नीरोग कहते हैं, निलंबित को निलंबित जो है, न्योछावर तो इसमें जो है आओ की मात्रा न लग के ओ की मात्रा लगेगी, न्योछावर ये शब्द होगा। नई में या का प्रयोग ना करके ई का प्रयोग करते हैं, ई पर बड़ी की मात्रा, यानी नई। निःशुल्क को निःशुल्क, यानी उसमें जो है जो है विसर्ग का प्रयोग होगा। नवाब में वा पहले आएगा, बा बाद में आएगा, जबकि यहाँ पर क्या है, नवाब लिखा हुआ है, यानी बा का प्रयोग पहले किया गया जो कि गलत है। तो नवरात्रि को नवरात्र लिखते हैं सही, न्योता को न्योता या पर एक ही मात्रा होती है। निर्माणाधीन, तो यहाँ क्या है, निर्माणाधीन लिखा है जो गलत है, निर्माणाधीन सही शब्द होता है, अड़ा पे आ की मात्रा लगनी चाहिए। पौढ़ कोई शब्द नहीं होता, प्रौढ़ शब्द का प्रयोग होता है जो सही है। पजामा की जगह पाजामा सही होता है। पांडे शब्द गलत होता है, पांडे या उसमें जरूर लगना चाहिए। फिर पूछ कर, तो इसमें जो है जो चांद बिंदी लगी है ये गलत है, पूछ कर सीधा सीधा इस तरह से लिखा जाएगा। पांचवा, तो यहाँ पर वा पर भी और पा पर भी दोनों पे चंद बिंदी लगेगी। पेचीदा में पेचीदा इस तरह से जो है लिखा जाएगा। तो दोस्तों आज के लेक्चर में इतना ही, इसको कल और कंटिन्यू करेंगे क्योंकि समय ज़्यादा हो गया और ज़्यादा लंबा वीडियो बनाने से जो है आप लोग में भी बोरियत होती है, तो मेरा प्रयास रहता है कि वीडियो पंद्रह मिनट के अंदर का हो तो वो जो है आपके लिए भी सुविधाजनक होता है। तो इसको कल कंटिन्यू करते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।